जय हिंद, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज क्लास ट्वेल्थ का वीवीआ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर होने वाला है, जो कि केमिस्ट्री के लिए होगा। तो इससे पहले भी हम कुछ वीडियो कर चुके हैं, यदि वो आपने अभी तक नहीं देखा है तो उसको जल्द से जल्द देख लीजिए और आगे कंटिन्यू करिए, क्योंकि आपका बोर्ड एग्जाम बहुत ही जल्द आने वाला है और यदि आप सारा वीडियो देख लेते हैं तो आपके लिए काफ़ी फायदेमंद रहेगा। तो बिना विलंब किए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। चलते हैं क्वेश्चन नंबर एक पे। क्वेश्चन नंबर एक है, फ्रेंडलिक अधिशोषण समतापी में एक बटे एन का मान कितना होता है? ऑप्शन नंबर ए हमेशा दो और तीन के बीच, ऑप्शन बी भौतिक अधिशोषण के लिए एक, ऑप्शन सी हमेशा जीरो और एक के बीच, और ऑप्शन नंबर डी रासायनिक अधिशोषण के लिए मान एक होता है। तो हर एक सवाल के बाद आपको पाँच सेकंड का लगभग पॉज दूंगा, तो उसमें आपको सही आंसर सोचना है और उस अनुसार आप जितना भी सही आंसर सोच पाते हैं वो आपको कमेंट में बताना है कि आपने कितना आंसर सही सोचा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एक का एक का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि वन बाय एन का जो मान होता है वो जीरो और एक के बीच होता है। ठीक है। क्वेश्चन नंबर दो, विषम उत्प्रेरण के लिए सबसे बेहतर स्थिति कौन है? ऑप्शन नंबर ए अधिशोषण, ऑप्शन बी विसरण, ऑप्शन सी अवशोषण और ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। दो का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अधिशोषण। ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन, नया बना अवक्षेप कभी-कभी कोलाइडी विलयन में परिवर्तित हो जाता है, यह किसके द्वारा होता है? ऑप्शन नंबर ए विसरण, option B electrolysis, option C पेप्टीकरण और ऑप्शन नंबर डी जमावट। तो क्वेश्चन नंबर तीन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पेप्टीकरण, जिसको अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, पेप्टाइजेशन। ठीक है। क्वेश्चन नंबर चार, गलाने में धातु ऑक्साइड को किसके साथ मिलाया जाता है? गलाने का जो प्रोसेस होता है उसको इंग्लिश में बोला जाता है स्मेल्टिंग। तो कुछ कीवर्ड्स का जो इंग्लिश में जो ज़्यादा चलता है तो उसका इंग्लिश भी लिख चुके हैं। वैसे यदि हिंदी में आपको समझ में आ जाता है तो बहुत बढ़िया, यदि नहीं तो इंग्लिश में आप देख करके उसका आंसर कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए है M G, option B C O, option C A L और ऑप्शन नंबर डी सी। तो चार का जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि कार्बन के साथ किया जाता है। ठीक है।
पांचवा नंबर क्वेश्चन, सल्फाइड अयस्क का सांद्रण मुख्य रूप से किस विधि से किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए गुरुत्व पृथक्करण विधि, ऑप्शन बी फ्रॉथ फ्लोटेशन विधि, ऑप्शन सी कार्बन द्वारा अवकरण और ऑप्शन नंबर डी भूनकर। तो पांच का जो सही आंसर है वो हो जाएगा option number B froth flotation विधि। ठीक है, जब भी कोई भी सल्फाइड अयस्क रहेगा तो उसका सांद्रण किससे होगा? ऑप्शन नंबर बी से होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर छः, बोरॉन किसके साथ विकर्ण संबंध दर्शाता है? Option number A silicon, option B aluminium, option C carbon और ऑप्शन नंबर डी टीन। तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा option number A S I यानी कि सिलिकॉन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सात, बोरेक्स का रासायनिक नाम क्या है? Option number A sodium metaborate, option B sodium orthoborate, option C sodium tetraborate और ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो सात का जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि सोडियम टेट्राबोरेट। ठीक है, आठवां नंबर क्वेश्चन, इनमें से कौन ऊष्मा और विद्युत का अच्छा चालक है? ऑप्शन नंबर ए हीरा, option B graphite, option C charcoal और option number D anthracite coke. तो आठवां का जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ग्रेफाइट। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नौ, भार के आधार पर भूपर पट्टी पर सबसे अधिक कौन सा तत्व पाया जाता है? भूपर पट्टी किसको बोलते हैं? पृथ्वी का जो ऊपरी वाला भाग होता है तो उसको बोला जाता है भूपर पट्टी। Option number A oxygen, option B ferrous यानी कि लोहा, ऑप्शन सी सिलिकॉन और ऑप्शन नंबर डी एल्यूमिनियम। तो नौ का जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि एल्यूमिनियम सबसे ज़्यादा पाया जाता है। ठीक है, भार के आधार पर। दसवां नंबर क्वेश्चन, कास्टिक चूना का सूत्र क्या होता है? Option number A C A O H two, option B C A O, option C C A C L two और option number D C A C O three. दस का जो सही आंसर है वो हो जाएगा option number A C A O H two. ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, इनमें से कौन सा तत्व प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाया जाता है? मुक्त अवस्था क्या होता है? जैसे आयरन होता है, जैसे मान चलिए लोहा होता है, तो लोहा क्या होता है? अयस्क के रूप में होता है। अयस्क जो होता है उसमें दो चार पदार्थ मिला रहता है। ठीक है, लेकिन ये जो पूछ रहा है मुक्त अवस्था में रहता है, यानी कि जो डायरेक्ट मिल रहा है, जो चारों में से है, को, कोई भी एक है जो कि डायरेक्ट फॉर्म में मिल सकता है, यानी कि उसको शुद्ध नहीं करना पड़ेगा। तो ऑप्शन नंबर ए लोहा, option B aluminium, option C सोना और ऑप्शन नंबर डी जिंक। तो सही आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सोना जो है डायरेक्ट शुद्ध फॉर्म में मिलता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बारह, क्षारीय मृदा धातु के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा? Option number A N P six, option B N S two, option C N S zero और option number D N S one. क्षारीय मृदा धातु, तो आपको टेबल जो पीरियडिक टेबल देखे होंगे कैसे रहता है, ऐसे रहता है। तो पहला वाला होता है क्षारीय धातु ये, और दूसरा वाला क्षारीय मृदा धातु। तो पहला वाला के लिए जो होता है एन एस वन और दूसरा वाला के लिए एन एस टू। तो बारह का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number B N S two, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये भी बता दें कि क्षारीय धातु का क्या होता है, एन एस वन होता है, सॉरी क्षारीय धातु क्या होता है एन एस वन, और क्षारीय मृदा धातु का होता है एन एस टू, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेरह, समुद्री जल में निम्न में से कौन सा तत्व पाया जाता है? Option number A sodium, option B iodine, option C magnesium और option number D none of these. तेरह का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, समुद्री जल में सोडियम पाया जाता है, ठीक है। आप लोग सुनते भी तो होंगे कि समुद्री जल खारा होता है यानी कि नमकीन होता है। नमक का सूत्र क्या होता है? एन ए सी एल, यानी कि क्या है, सोडियम है। क्वेश्चन नंबर चौदह, इनमें से कौन एल्युमिनियम का मुख्य अयस्क है? Option number A hematite, option B cryolite, option C bauxite और ऑप्शन नंबर डी फेल्सपार। तो चौदह का जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि बॉक्साइट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, इनमें से कौन सा तत्व डोलोमाइट में होता है? Option number A calcium, option B magnesium, option C aluminium और ऑप्शन नंबर डी पोटेशियम। तो पंद्रह का जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि मैग्नीशियम डोलोमाइट में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर सोलह, हरा थोथा का सूत्र क्या होता है? Option number A C A S O four into two H two O, option B C U S O four into five H two O, option C F E S O four into seven H two O और option number D none of these. तो सोलह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि जो भी जिसमें लोहा है वो हो जाएगा हरा थोथा का, और यहाँ तक एस ओ फोर होगा और एच टू ओ रहेगा, ठीक है। लोहा वाला को आप, आपको इसमें देखना है। सत्रह नंबर क्वेश्चन, मोंड प्रक्रिया का उपयोग किसके लिए किया जाता है? धातु के निष्कर्षण चैप्टर में आपको पढ़ाया जाता है कि मोंड प्रक्रिया होता है किसके निष्कर्षण में होता है, किसके धातुकर्म में मोंड प्रक्रिया का उपयोग किया जाता है। Option number A nickel, option B सोना, ऑप्शन नंबर सी चांदी और ऑप्शन नंबर डी तांबा। सत्रह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि निकेल, ठीक है।
अठारहवां क्वेश्चन, जिंक ब्लेंड के सांद्रण में किस विधि का उपयोग किया जाता है? जिंक ब्लेंड का सूत्र होता है जेड एन एस। तो सूत्र बता दिया आपको। इससे पहले इस तरह का एक क्वेश्चन अभी जस्ट किए जिसमें सल्फाइड था, तो सल्फाइड का सांद्रण किस विधि से किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए चुंबकीय पृथक्करण विधि, ऑप्शन बी गुरुत्व पृथक्करण विधि, ऑप्शन सी फ्लोथ फ्लोटेशन विधि, option D none of these. तो जिसमें भी सल्फाइड रहता है उसका ऑप्शन नंबर सी किया जाता है, ठीक है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन, निम्न में से सिनेबार कौन है? Option number A S N O two, option B H G S, option C S I O two, option number D C U S I O four. तो उन्नीस का सही आंसर हो जाएगा option number B H G S, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बीस, मेलेकाइट निम्न में से किसका अयस्क है? ऑप्शन नंबर ए पारा यानी कि जिसको बोलते हैं mercury, option B zinc, option C लोहा और ऑप्शन नंबर डी कॉपर। तो बीस का जो सही हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कॉपर। यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है। मेलेकाइट जो है ये नाम किससे मिलता जुलता है? हेमेटाइट से। हेमेटाइट जो है, हेमेटाइट, हेमेटाइट होता है लोहा का, हेमेटाइट मैग्नेटाइट ये हो जाता है किसका? लोहा का। और मेलेकाइट ये कि, किसका होता है? कॉपर का। तो नाम में कंफ्यूज नहीं होना है, सारा इस तरह का नाम एक जगह देखना, उसके बाद कंफ्यूजन दूर होगा। मैग्नेटाइट और हेमेटाइट होता है लोहा का और मेलेकाइट किसका हो गया? कॉपर का, ठीक है, कॉपर यानी तांबा का। चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। तो एक इंपॉर्टेंट बात, यदि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम पे सर्च करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको सारा लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक, उसके बाद इंस्टाग्राम का लिंक, और यदि आप वेबसाइट के माध्यम से पढ़ाई करना चाहते हैं तो आप वेबसाइट पे जाकर के, किसी भी वेबसाइट पे जाकर के सर्च कर सकते हैं Alok Official डॉट कॉम। तो वहाँ पे एक सुंदर सा वेबसाइट मिलेगा, सारा कंटेंट ऑर्गेनाइज्ड वे में मिलेगा, आप अच्छी तरह से कम समय में बेहतर तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। जय हिंद।